Very good morning students. आज हम सल्फर तंत्र, गंधक तंत्र या सल्फर सिस्टम के फेज डायग्राम की स्टडी करेंगे। प्रावस्था आरेख किसका? गंधक तंत्र का, phase diagram of sulphur system. मैं आपको पहले बता चुकी हूँ पिछले लेक्चर में कि सल्फर भी एक घटक तंत्र है, वन कंपोनेंट सिस्टम है। इस वन कंपोनेंट सिस्टम के अंतर्गत चार प्रावस्थाएं पाई जाती हैं। गंधक जो है सल्फर दो अपरूपों में या दो एलोट्रोपिक फॉर्म में पाया जाता है। एक को हम कहते हैं विषम लंबाक्ष गंधक और एक कहलाता है एकांताक्ष गंधक, ऑर्थोरोम्बिक सल्फर और मोनोक्लिनिक सल्फर। ये दोनों 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर एक दूसरे के साथ साम्य अवस्था में रहते हैं। <coughs> Sulphur monoclinic is in equilibrium with sulphur rhombic at a temperature 95.6 degree centigrade. इन दो ठोस प्रवस्थाओं के अतिरिक्त सल्फर लिक्विड और सल्फर वेपर, ये चार प्रवस्थाएं अभी तक हमने देखा था जल तंत्र में और कार्बन डाइऑक्साइड तंत्र में कि तीन प्रवस्थाएं होती थी। यहाँ कितनी प्रवस्थाएं? कुल चार। अब यदि हम इसका अध्ययन करना चाहते हैं तो हमें क्या बनाना पड़ेगा? प्रावस्था आरेख, फेज डायग्राम। कैसे बनाएंगे फेज डायग्राम? एक्स एक्सिस पर टेम्परेचर और वाई एक्सिस पर प्रेशर। टेम्परेचर डिग्री सेंटीग्रेड में, ये भी स्केल रहित बनेगा, नॉन स्केलर बनेगा, क्योंकि प्रावस्था आरेख को हम स्केलर फॉर्म में स्केल पर नहीं बना सकते। बहुत लंबा वेरिएशन अपने को दिखाना होता है, तो ये भी कैसा होगा? स्केल रहित, या आप कह सकते हैं नॉन स्केलर। यहाँ इस चित्र में आपको सल्फर सिस्टम का फेज डायग्राम दिखाया गया है, प्रावस्था आरेख। इस फेज डायग्राम में आप देख रहे हैं ए बी ई क्षेत्र के, ए बी ई के लेफ्ट हैंड का क्षेत्र, इसमें सॉलिड रोम्बिक पाई जाती है प्रवस्था। सॉलिड रोम्बिक को हम एस आर से प्रदर्शित करते हैं।
इसी तरीके से बी सी ई के अंदर वाला क्षेत्र, बी सी ई के अंदर वाला क्षेत्र में सल्फर मोनोक्लिनिक पाई जाती है, जिसे हम एस एम से प्रदर्शित करते हैं। ये दोनों ठोस प्रावस्थाएं, सॉलिड फेजेस हैं। अब ई सी डी क्षेत्र में लिक्विड सल्फर या द्रव सल्फर पाया जाता है और ए बी सी डी के राइट हैंड साइड में जो भी एरिया है, क्षेत्र है, उसमें सल्फर वेपर या सल्फर वाष्प पाई जाती है। तो हर प्रावस्था के ये निश्चित एरिया है, क्षेत्र है, जिन क्षेत्रों में ये प्रावस्थाएं मिलती हैं। अब सबसे पहले हम कर्व ए बी की बात करते हैं। देखिए कर्व ए बी, ये ए बी, ए बी के एक तरफ sulphur monoclinic, sorry sulphur rhombic है और दूसरी तरफ वेपर या वाष्प। तो क्या हो रहा है, इस कर्व के अनुदेश ए बी कर्व के अलोंग सल्फर रोम्बिक वेपर में बदल रही है। सॉलिड से वेपर में बदलना क्या होगा, ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन। तो ए बी जो है वो सल्फर रोम्बिक का ऊर्ध्वपातन वक्र है। A B is the sublimation curve of rhombic sulphur. अब हम बी सी कर्व की बात करते हैं। तो बी सी कर्व में एक तरफ है सल्फर मोनोक्लिनिक जो कि सॉलिड है और दूसरी तरफ है सल्फर वेपर। तो यहाँ सल्फर मोनोक्लिनिक सल्फर वेपर में चेंज हो रही है विदाउट कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड, द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना। इसलिए बीसी क्या हो गया, ये हो गया सल्फर मोनोक्लिनिक का ऊर्ध्वपातन वक्र या sublimation curve. BC sulphur monoclinic का ऊर्ध्वपातन वक्र है। BC, BC is the sublimation curve for monoclinic sulphur. अब हम बात करते हैं सीडी की। सीडी में वक्र के अलोंग अनुदेश एक तरफ है सल्फर लिक्विड और दूसरी तरफ है सल्फर वेपर। तो यहाँ क्या हो रहा है, सल्फर लिक्विड सल्फर वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये फिर क्या हो गया, वाष्पदाब वक्र या vapour pressure curve. So C D is the vapour pressure curve of liquid sulphur. अब हम बात करते हैं सीई कर्व की। सीई, सीई कर्व में एक तरफ है सल्फर मोनोक्लिनिक और दूसरी तरफ है सल्फर लिक्विड। तो ये क्या हो गया? ये हो गया सल्फर मोनोक्लिनिक का गलन वक्र, fusion curve of sulphur monoclinic. अब हम बीई कर्व की बात करते हैं। बीई, आप देख रहे हैं बीई कर्व को ध्यान से देखिए। बीई के एक तरफ है सॉलिड रोम्बिक सल्फर एसआर और दूसरी तरफ है सॉलिड मोनोक्लिनिक सल्फर। दोनों प्रवस्थाएं ठोस हैं, यानी इस कर्व के अनु अलोंग या इस वक्र के अनुदेश solid sulphur rhombic sulphur monoclinic में बदल रही है। Sulphur rhombic is changing into sulphur monoclinic. इसको हम कहते हैं संक्रमण या ट्रांजिशन। तो बीई जो है वो कहलाएगा transition curve of solid sulphur, ठोस सल्फर का संक्रमण वक्र। अब यदि हम ईजी की बात करें, ईजी, ईजी में आप देख रहे हैं एक तरफ है सल्फर रोम्बिक और दूसरी तरफ है सल्फर लिक्विड। तो ये क्या हो गया, जानते हैं आप, सल्फर रोम्बिक का गलन वक्र, fusion curve of sulphur rhombic. अब ये जो ई पॉइंट है, इसमें <coughs> फिगर में आपको लिखा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, आप नोट कर सकते हैं ई पर टेम्परेचर जो है वो 150 डिग्री है और प्रेशर जो है वो है 1290 atmosphere, 1290 atmosphere. At E point the temperature is 150 degree centigrade and the pressure is 1290 atmosphere. अब 95.6 is the temperature at which the sulfur rhombic and sulfur monoclinic are in equilibrium. यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किसी भी कर्व की बात करें, A B, B C, C D, B E या सी ई या ई जी, इन, इन सभी छहों कर्वों के अलॉन्ग हमें दो प्रवस्थाएं दिखाई दे रही हैं। ए बी के अलावा, ए बी पर कौन कौन सी दो हैं? सल्फर रोम्बिक और वेपर। बी सी पर कौन दो हैं? सल्फर मोनोक्लिनिक और सल्फर वेपर। सी डी पर कौन सी दो हैं? सल्फर लिक्विड और सल्फर वेपर।
बी ई पर कौन सी दो प्रावस्थाएं हैं? सल्फर रोम्बिक और सल्फर मोनोक्लिनिक। ई जी पर कौन सी दो प्रावस्थाएं हैं? सल्फर रोम्बिक और सल्फर लिक्विड। तो इन सभी छह वक्र पर प्रावस्थाएं कितनी हैं? तीन। तो अगर हम फेज रूल लगाएंगे, F is equal to C minus P plus two, C एक है तो F is equal to three minus P, प्रावस्थाएं दो हैं तो स्वतंत्रता की कोटि कितनी हुई? एक। तो ये सभी कर्व जो हैं ये एक चर या मोनोवेरिएंट हैं। ये सभी कर्व जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ए बी, बी सी, देखिए सी डी और C E, these all are monovariant, ये सब एक चर हैं। यदि आप बी ई कर्व का मैं एग्जांपल लेती हूँ, ये क्या है? ट्रांजिशन कर्व है ना। अब यदि हम कहते हैं कि प्रेशर जो है वो एक वायुमंडलीय है, तो निश्चित ही दोनों जहाँ पर होंगे वो टेम्परेचर एक, जहाँ दोनों प्रावस्थाएं साथ साथ मिलेंगी, सल्फर रोम्बिक और सल्फर मोनोक्लिनिक, वो टेम्परेचर 114 डिग्री सेंटीग्रेड ही होगा, दूसरा कोई टेम्परेचर नहीं हो सकता। इसी तरीके से अगर हम टेम्परेचर को फिक्स कर देंगे और हमें दोनों प्रावस्थाएं चाहिए तो एक निश्चित बिंदु आएगा और दाब एक निश्चित ही होगा। इस तरीके से हम क्या देखते हैं कि इन कर्व के अनुदेश हम ताप या दाब में से किसी एक को ही परिवर्तित कर सकते हैं। एक को बदलने, एक को निश्चित करने पर दूसरा अपने आप ही निश्चित हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ स्वतंत्रता की कोटि कितनी हुई? एक। तो ये सारे के सारे कर्व जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये सब के सब क्या है? एक चर या मोनोवेरिएंट। अब हम बात करते हैं ट्रिपल पॉइंट, त्रिक बिंदु की। देखिए आप इसमें देख रहे हैं कि बिंदु बी, सबसे पहले हम बिंदु बी को देखते हैं। ये देखिए डायग्राम वही है, सेम डायग्राम है। बी बिंदु पर आपको कितनी प्रावस्थाएं मिल रही हैं? एक है सल्फर रोम्बिक, फिगर में देखिए, दूसरी है सल्फर मोनोक्लिनिक और तीसरी प्रावस्था है वाष्प या वेपर। यानी प्रावस्थाओं की संख्या कितनी हो गई? तीन। अब गिब्स प्रावस्था नियम लगाते हैं। F is equal to three minus P, प्रावस्थाओं की संख्या थ्री हो गई, तो three minus three is equal to zero. ये अचर बिंदु या नॉन वेरिएंट पॉइंट है बी। इस क्योंकि अब क्योंकि इस पर तीन प्रावस्थाएं हैं इसलिए हम इसको ट्रिपल पॉइंट भी कह सकते हैं। तो ट्रिपल पॉइंट बी पर तीन प्रावस्थाएं और स्वतंत्रता की कोटि ज़ीरो है, इसलिए ये एक अचर बिंदु है। इसमें एक वायुमंडलीय दाब पर ये तापक्रम कितना होगा? ये तापक्रम होगा 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड, 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड। अब हम बात करते हैं बिंदु सी की। बिंदु सी, बिंदु सी पर टेम्परेचर है 120 डिग्री। यहाँ आप देखिए सल्फर मोनोक्लिनिक है, सल्फर लिक्विड है और सल्फर वेपर भी है। फिर तीन प्रावस्थाएं हो गई और F is equal to three minus three is equal to zero. ये भी अचर बिंदु या नॉन वेरिएंट पॉइंट है, या इसको हम त्रिक बिंदु या ट्रिपल पॉइंट भी कह सकते हैं। ऐसा ही एक त्रिक बिंदु हमें दिख रहा है ई पर। यहाँ भी तीन प्रावस्थाएं साथ साथ हैं। कौन सी तीन है भाई? सल्फर रोम्बिक, सल्फर मोनोक्लिनिक और सल्फर लिक्विड। इसलिए यहाँ भी स्वतंत्रता की कोटि जीरो, टेम्परेचर निश्चित है, कितना? 120 डिग्री सेंटीग्रेड, सॉरी टेम्परेचर है 165 डिग्री सेंटीग्रेड और प्रेशर है 1290 एटमॉस्फेयर, 1290 एटमॉस्फेयर। तो इस तरीके से ये हमारे पास तीन त्रिक बिंदु हैं। अब यदि हम क्षेत्र की बात करें तो हर एक क्षेत्र में आपने देखा कि एक ही व्यवस्था है। जैसे A B E G, A B E G इस क्षेत्र में solid sulphur rhombic, Area B C E B, B C E B sulphur monoclinic. Area D C E G, D C E G देखिए कहाँ है, डी सी ई जी क्या है, सल्फर लिक्विड। और चौथा एरिया है A B C D, A B C D, इसमें सल्फर वेपर। तो चारों एरिया में केवल एक ही प्रवस्था है। Phase rule F is equal to three minus P, P is equal to one, तो दो। ये द्विचर या बाईवेरिएंट है। जिस तरीके से हमने पहले भी देखा कि क्षेत्रों के अलोंग केवल एक ही प्रवस्था होती है, तो अगर हम सल्फर रोम्बिक या खाली सल्फर मोनोक्लिनिक या सल्फर लिक्विड या सल्फर गैस वेपर्स के बारे में बताना चाहते हैं तो हमको टेम्परेचर और प्रेशर दोनों ही बताने पड़ेंगे। We have to specify temperature and pressure both. इसलिए ये जो क्षेत्र हैं ये द्विचर या बाई वेरिएंट हैं। तो हमने क्या देखा कि ये जो क्षेत्र है ये बाई वेरिएंट है, ये जो कर्व है ये मोनोवेरिएंट है, एक चर है, और ट्रिपल पॉइंट जो है वो अचर या इनवेरिएंट है, यानी त्रिक बिंदु पर स्वतंत्रता की कोटि शून्य, कर्व के अलोंग स्वतंत्रता की कोटि एक और क्षेत्रों में स्वतंत्रता की कोटि दो। अब देखिए इसमें फिगर में आपको तीन कर्व डैश डैश से दिखाई दे रहे हैं। कौन कौन से हैं वो? वो है बी एफ, सी एफ और E F. B F, C F और ई एफ। इसमें देखिए आप, ये, ये B F, C F and E F, ये जो आपको डैश से दिखाई दे रहे हैं कर्व, ये कहलाते हैं मित स्थायी साम्य या मेटा स्टेबल इक्विलिब्रियम। गंधक विषमलंबाक्ष ऑर्थोरोम्बिक का संक्रमण ताप है 95.6, यानी 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर ये सल्फर मोनोक्लिनिक में चेंज हो जाना चाहिए। अब क्योंकि सल्फर ऑर्थोरोम्बिक जब सल्फर मोनोक्लिनिक में चेंज होती है तो आणविक पुनर्वस्था होती है, रीअरेंजमेंट होता है एटम्स का, सॉरी मॉलिक्यूल्स का। अब यदि 95.6 डिग्री पर टेम्परेचर को थोड़ा तेज़ी से बढ़ाया जाए तो कई डिग्री सेंटीग्रेड तक सल्फर मोनोक्लिनिक के प्रकट हुए बिना हमको सल्फर रोम्बिक मिल जाता है, जो कि इस कर्व में बी एफ से दिखाया गया है, एफ तक। लेकिन ये भी एक साम्य है, परंतु ये मित स्थायी साम्य है। अगर प्रक्रिया को धीरे-धीरे किया जाए तो हमें ये कर्व नहीं मिलेगा, या अगर हम एक पार्टिकल भी सल्फर मोनोक्लिनिक का मिला देंगे तो सारा का सारा सल्फर रोम्बिक जो है वो सल्फर मोनोक्लिनिक में बदल जाएगा। 114 डिग्री सेंटीग्रेड तक हमें मित स्थायी रूप से सल्फर रोम्बिक मिल सकता है बिना मोनोक्लिनिक में बदले हुए। तो ये मित स्थायी या मेटास्टेबल Equilibrium कहलाता है। इसी तरीके से यदि द्रव गंधक को ठंडा किया जाए, लिक्विड सल्फर को ठंडा किया जाए, तो क्या होना चाहिए? सी बिंदु पर ये मोनोक्लिनिक में बदल जाना चाहिए। लेकिन यदि इस प्रक्रिया को तेज़ी से कर, अब धीमे धीमे करवाएंगे तो, तो क्या होगा, सारा लिक्विड जो है वो सल्फर मोनोक्लिनिक में चेंज हो जाएगा सी बिंदु पर। लेकिन अगर तेज़ी से ठंडा कर दें तो सी एफ के अनुदिश भी हमको लिक्विड सल्फर मिल सकता है। Liquid sulphur can also be obtained along the curve C F. तो सी एफ जो डैश से दिखाया गया डॉटेड से, वो भी क्या है, मेटास्टेबल Equilibrium या मित स्थायी साम्य। इसी तरीके से जब वेपर को ठंडा किया जाता है, सॉरी, इसी तरीके से जब सल्फर लिक्विड, सल्फर रोम्बिक को जीई कर्व के अलोंग ठंडा किया जाता है तो ई बिंदु पर ये सल्फर मोनोक्लिनिक में बदल जाना चाहिए। लेकिन इसमें भी मॉलिक्यूलर री-, मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट की आवश्यकता होती है, टाइम चाहिए। तो अगर हम तेज़ी से ठंडा कर दें तो ई एफ कर्व के अलोंग भी हमको सल्फर रोम्बिक मिल सकता है। तो इस तरीके से ये जो तीनों कर्व हैं बी एफ, सी एफ और ई एफ, ये मित स्थायी साम्य या मेटा स्टेबल इक्विलिब्रियम को प्रकट करते हैं। ये तीनों मेटास्टेबल कर्व एफ बिंदु पर मिलते हैं। तीनों मेटास्टेबल कर्व या मित स्थायी वक्र कहाँ पर मिलते हैं? एफ बिंदु पर मिलते हैं। तो बी एफ कर्व है वो सब्लिमेशन कर्व है किसका? मेटास्टेबल सल्फर रोम्बिक का। सी एफ है वेपर प्रेशर कर्व है सुपरकूल्ड लिक्विड सल्फर का, और ई एफ जो है या एफ ई वो फ्यूजन कर्व है मेटास्टेबल सल्फर रोम्बिक का। अब इनमें भी एक ट्रिपल पॉइंट है एफ, तीन एरियाज हैं जो कि क्या है, मित स्थायी हैं या मेटास्टेबल हैं। मेटास्टेबल पूरी तरीके से स्टेबल नहीं होते हैं और यदि इनको ज़रा सा भी डिस्टर्ब किया जाए तो एक जो मेटास्टेबल प्रावस्था है वो तुरंत दूसरी प्रावस्था में बदल जाती है। तो इस तरीके से ये आपका था सल्फर सिस्टम या गंधक तंत्र। अब अगर हम इसको वाटर सिस्टम से कंपेयर करें तो देखिए वाटर सिस्टम में तीन प्रावस्थाएं थीं, इसमें भी तीन प्रावस्थाएं। अच्छा, इसमें आप ये देख रहे हैं कि भले ही चार प्रावस्थाएं, लेकिन कहीं पर भी आपको चार प्रावस्थाएं एक साथ नहीं मिल रही। अधिकतम कितनी प्रावस्थाएं आपको एक साथ मिल रही हैं? तीन। वो तीन चाहे कोई सी भी हो। At a time you will get only the three phases in equilibrium, not the four. क्यों? यदि प्रावस्थाओं की संख्या चार हो जाएगी तो F is equal to three minus four यानी माइनस वन, स्वतंत्रता की कोटि माइनस वन हो जाएगी, जो कि कभी नहीं हो सकता। हम जानते हैं कि स्वतंत्रता की मिनिमम न्यूनतम कोटि कितनी होती है? शून्य। तो इसलिए आप इस प्रावस्था आरेख से देख पा रहे हैं कि कहीं पर भी चारों प्रावस्थाएं एक साथ हमें नहीं मिल रही हैं। चार में से केवल तीन ही प्रावस्थाएं एक साथ मिल सकती हैं, क्योंकि प्रावस्था के नियम के अनुसार स्वतंत्रता की न्यूनतम कोटि शून्य हो सकती है। अगर चार प्रावस्थाएं हो जाएंगी तो एफ इज इक्वल टू आ जाएगा हमारे पास थ्री माइनस फोर यानी माइनस वन, जो कि संभव नहीं है। इसी बात को प्रावस्था आरेख या फेज डायग्राम बताता है। According to phase diagram we have only three phases maximum at an equilibrium, which indicate that degree of freedom, minimum degree of freedom is zero. अब यदि हम इसको जल तंत्र से, वाटर सिस्टम से कंपेयर करें तो जल तंत्र में हमें तीन क्षेत्र मिलते थे या चार क्षेत्र हैं, क्योंकि यहाँ चार प्रवस्था हैं। वहाँ हमें तीन वक्र मिलते थे, कर्व कितने मिलते थे वहाँ पे हमें? तीन। यहाँ कर्व कितने आप, आपने देखे, यहाँ पर हमारे पास छः कर्व हैं। इसी तरीके से वहाँ पर जल तंत्र में हमारे पास एक ट्रिपल पॉइंट था, त्रिक बिंदु, अचर बिंदु। यहाँ हमारे पास तीन अचर बिंदु हैं जहाँ स्वतंत्रता की कोटि शून्य होती है। तो इस तरीके से हम जल तंत्र के साथ सल्फर तंत्र को या सल्फर सिस्टम को कंपेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट टर्न पर हम लेंगे द्विघटक तंत्र या two component system. Thank you.